सभी प्यारे साथियों को प्रीती जैन का प्यार भरा नमस्कार इतने लंबे अंतराल के बाद आप सभी से मिलने पर मेरे मन में कुछ-कुछ हो रहा है लेकिन वैसा नहीं जैसे आप सोच रहे हैं थोड़ा सा अदर है थोड़ी से एकसाइटमेंट है क्योंकि कुछ-कुछ का म कहानी का नाम भी यही है दिल तो बच्चा है जी गूलझार सहम ने क्या खूप कहा है जिन्दगी की द्डॉड में तजुर्बा कच्चा ही रह गया हम सीख ना पाय फरेव और दिल बच्चा ही रह गया बचपन में जहां चाहां हस लेते थे जहां चाहा रो लेते थे पर अब मुकाम को तमीज चाहिए और आसों को तनहाई चलो मुस्कुराने की वज़ा ढूंते हैं जिन्दगी तुम हमें ढूंडो हम तुमें ढूंते हैं साथियों सच में उम्र का दिल से कोई लेना देना नहीं होता कहते हैं दिल बच्चा है दिल सच में बच्चा ही होता है लोग कहते हैं पचास के बाद बस जिन्दगी यूँ ही चलती है पर मुझे ऐसा लगता है जिन्दगी असल में शुरू ही पचास के बाद होती है किसी के लिए नहीं, बस अपने लिए जीने का दौर शुरू हो जाता है जिम्मेदारियां लगभख खतम सी होने लगती है और आप अपने लिए अपने मंचाहे तरीके से, मंचाहे अंदाज में कुछ भी कर सकते हैं सिर्फ अपने लिए जी सकते हैं कभी कभी ऐसा लगने लगता है मानों जिन्दगी फिर से मुस्कुराने की जित पकड़ के बैट कई है नूर नाहवी सहाब ने बहुत ही खुबसूरती से फरमाया है कमबक्त कभी जी से, कमबक्त कभी जी से गुजरने नहीं देती जीने की तमन्ना मुझे मरने नहीं देती उम्र का चाहे कोई भी पड़ाव हो कोई भी दौर हो बस धाड़कनों में जीने का नशा होना चाहे उम्र तो एक नमबर है साथ और नमबर से क्या डरना बढ़े चलिए बढ़े चलिए नहीं तो आप भी शायर में या फिर दौस की भाती कहेंगे कि मजबूरियों का बोच संभालते संभालते जिन्दगी बूरी को चली पर इस से पहले कि आपकी उम्र किसी के आस में और किसी पर विश्वास करते करते खत्म हो जाए तो जी डालिए जी भरके अपनी जिन्दगी को अच्छी लगने लगेगी आज आपको मिलाते हैं दिखाते हैं जिन्दगी जीने का एक मस्त अंदाज क्योंकि जिन्दगी दुबारा तो मिलने वाली है नहीं लॉकडाउन में एक वीडियो देखा था हो सकता है आप सबने भी देखा हो पर अगर देखा भी है तो भी आईए एक नए नजरिये के साथ उसको दिखाते हैं मिलते हैं रेनू चोपडाजी से जो एक आईटी कंपनी में काम करती है दिल से देखेगा जिन्दगी के कायल हो जाएगे क्योंकि दिल है छोटा सा चोटी सी है आशा आईए इंजोई करते हैं ओडों चुनरिया चुम जाओं मैं बन के माहरिया अपनी चोटी ने बादो लूँ दुनिया दिल है छोटा सा चोटी सी आशा मस्ती भर मन की भोली सी आशा चांद तारों को चुने की आशा आसुमानों में उड़ने की आशा दिल है छोटा सा चोटी सी आशा मस्ती भर मन की भोली सी आशा तो कैसा लगा आपको रेनुची का ये परफॉर्मेंस सच में क्या ग्रेस है क्या अंदाज कौन कमबक्त कहता है कि उम्र हो चली है साथियों अभी तो बस शाम ही इड़ली है और शाम होते ही चीने का एक नया अंदाज हमें जोशो खरोश से भर देता है पिक्चर अभी बाकी है देखते हैं आगे क्या क्या है पचपन में पढ़ा था कि सीखने की कोई उम्र नहीं होती लेकिन इसे पूरा कर दिखाया केरल में रहने वाली कार्ट्यानी अम्मानी अम्मान उन 44,440 लोगों में से एक हैं जिनोंने पिछले 5 अगस्त को लिट्रेसी एग्जामिनेशन में हिस्सा लिया था ये एग्जामिनेशन केरल स्टेट लिट्रेसी मिशन की तरफ से अपने स्टेट को 100% लिट्रेट बनाने के लिए किया गया था दिल्चस्प बात ये है कि कानेडा की एक औरगनाइजेशन है Commonwealth Learning उसने कार्ट्यानी अम्मा को अपना Goodwill Ambassador बना लिया है इस परिक्षा में 47,000 seniors यानि बुजर्ग शामिल हुए थे अभी हाली में इसका रिजल्ट आया और अम्मा ने 97 years की age में 4th class का एक्जाम पास करके दिखा दिया और ये साबित कर दिया कि पढ़ने लिखने की कोई उम्र नहीं होती जी हाँ उन्होंने परिक्षा में 100 में से 98 यानि 100 में से 98 मार्क्स पाए और पता है उन्होंने उसके बाद क्या किया कोई जशन नहीं बनाया चल दी अपनी टीचर के पास और जाकर पूछा कि उन्हें ये दो नंबर क्यों कटे उनके है नो मज़े की बाद अम्मा को पढ़ने लिखने में बहुत रूची है परिक्षा के बाद वो शोशल मीडिया में बहुत बहुत ही मशूर हो गई और कार्टियानी अम्मा बताती है कि उन्हें उनकी बेटी से ये प्रेणा मिली कि वे ये एक्जाम दे सके पढ़ सके उन्होंने बताया कि पैसों की तंगी के कारण वे स्कूल नहीं जा पाई और अपने बच्चों की देखाल में उन्हो का एक्जाम दिया तो उन्होंने ठान लिया कि कोई भी उम्र मोहताज नहीं है शिक्षा की और उन्होंने अपने होसले के बल पर सभी को कहा है मैं तस्वी का एक्जाम तब पास करूगी जब सौ साल की हो जाओंगी है न कमाल का जजबा कुछ लोग बच्पन से ही बड़े धीर गंधीर और समाज हित के बारे में सोचने लगते हैं यादना वो लड़की ग्रेटा जिसने युनाइटेड नेशनल्स क्लाइमिट सब्मिट में बोल कर पूरी दुनिया को हैरान कर दिया था तहल का मचा दिया था सच में उम्र की कोई सीमा नहीं एक प्यारी और दूर बिहार में बसा है हरानी होती है यह जानकर कि आज की दुनिया में आज की समय में भी कुछ ऐसे गाम है जहां शिक्षा नहीं है लेकिन इस 12 साल की बच्ची के मन में जाने क्या समाई कि उसने अपने से छोटे बच्चों को इंग्लिश इंदी और मैट्स बढ़ाना श ले गए और वहाँ पर रहने वाले एक रामपती नाम के किसान ने उसे गोद ले लिया और आज वो अपनी बिटिया पर गर्व करते हुए कहते हैं कि मैं भारती की पढ़ाई में रुकावट नहीं बन पाऊंगा कभी बनना ही नहीं जाओंगा भारती तीन बज़े तक स्कूल में पढ़ती हैं और उसके बाद अपने काव के आम के पिल की छाओं में पचास बच्चों को पढ़ाती हैं जो कि उनका मन पसंद काम है और आगे चल कर भी वो पीचर ही बनना चाहती है तो कैसी लगी आपको हमारी ये प्यारी उम्र को के द आपका तो जीए ना जिन्दगी को जी भरके चलिए इसी बात पर बुल्जार की शायरी से सवाप्त करती हूं अपनी बात चलो मुस्कुराने की वजह ढूंते हैं जिन्दगी तुम हमें ढूंडो हम तुमें ढूंडते हैं बस आज इतना ही लेकिन पक्के वाला प्रामिस क मिलती रहूंगी आपके प्यार और नए नए विश्वास के साथ एक नए नए कहानी लेकर स्वस्त रहिए और अपने अपनों का ख्यान रखिए आप नमस्कार